नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका NEWs World India के टुकड़ी सेक्शन में। प्रधानमंत्री के डिजिटल इंडिया के सपने के साथ ही भारत का हर एक दूसरा बेरोजगार ये सपना देखना शुरू कर दिया कि मैं भी कुछ अपना करूंगा, और इसी के साथ सपना शुरू हुआ सोशल मीडिया का, एक सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर बनने का। सोशल मीडिया सबको मौका देती है अपने हुनर को लोगों तक पहुंचाने का, और अगर आप में स्किल्स हैं तो आप यूट्यूब जैसे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर दौलत के साथ-साथ शोहरत भी कमा सकते हैं। हमारे सामने कई ऐसे नाम हैं जिन्होंने यूट्यूब से शुरुआत की और आज उनके लाखों करोड़ों फैंस हैं, जिन्होंने इसी यूट्यूब से बॉलीवुड तक का सफर भी तय किया। मगर कुछ यूट्यूबर्स ऐसे भी हैं जिन्होंने दौलत और शोहरत तो कमा ली, मगर इनके साथ आने वाली जिम्मेदारियों से अछूते रह गए। मैं बात कर रहा हूं gaurav zone की, gaurav zone अका gaurav Sharma की। तो ये भाई साहब एक यूट्यूब ब्लॉगर हैं, या फिर यूं कहूं कि एक जाने माने ब्लॉगर हैं, पर कंटेंट की खोज में इन्होंने कुछ ऐसा कर दिया जिसके चलते gaurav यूट्यूब से सीधा न्यूज चैनल्स पर छा गए। अगर आप gaurav को जानते होंगे, gaurav को देखा होगा, तो आप ये समझ सकेंगे कि gaurav कभी अपने सर से टोपी नहीं उड़ने देता, मगर खुद इन भाई साहब ने खुद के ही पालतू कुत्ते, जिसको ये dollar zone बुलाते हैं, उसको हीलियम से भरे गुब्बारों से बांधकर हवा में उड़ा दिया। जिसके बाद बीएफए नामक एक फाउंडेशन ने gaurav Sharma के खिलाफ दिल्ली के मालवीय नगर में एनिमल क्रुएल्टी और कोरोना प्रोटोकॉल को तोड़ने की एफआईआर दर्ज की, जिसके बाद आज पुलिस ने gaurav Sharma को अरेस्ट कर लिया है और यही वजह है उनके न्यूज चैनल्स में छाए रहने की। इसे नासमझी कहें या पागलपन, ये तो हमें समझ में नहीं आ रहा, पर जो समझ में आ रहा है वो ये कि उस बेजुबान का डर जो इसने किया, जो उसके साथ होता चला गया। कोई इतना नासमझ कैसे हो सकता है कि एक बेजुबान के साथ ऐसा सलूक करे, वो भी कंटेंट के लिए। जानवरों में जान होती है, उन्हें भी डर लगता है। किसी भी जानवर के साथ ऐसे एक्सपेरिमेंट्स चाहे किसी भी मोटिव से लेकर किए गए हों, चाहे किसी भी चीज़ के लिए किए गए हों, लेकिन वो सिर्फ दंडनीय हैं, किसी भी तरह से उनको एक्सेप्ट नहीं किया जा सकता। देश और दुनिया की बड़ी खबरों के लिए आप न्यूज़ वर्ल्ड तो देखते ही हैं, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, फॉलो करें, और अगर आप इसको Facebook, यूट्यूब या Instagram कहीं भी देख रहे हैं तो उसको शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें।